Hello guys, welcome to my channel Yummy Food with Mummy. आज हम आपके लिए बनाएँगे एकदम super tasty delicious ice cream, वो भी चॉकलेट आइसक्रीम जो बच्चों को बहुत पसंद आती है। मात्र तीन तीन चीज़ों से हम बनाएँगे इसको। और इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले बिस्किट लेंगे, और वो भी कौन से, चॉकलेट वाले बिस्किट। अगर आपके पास बड़े पैकेट्स हैं तो आप दो बड़े पैकेट्स ले लीजिए, मेरे पास छोटे हैं तो मैं छोटे बिस्किट्स के पाँच पैकेट यहाँ पे ले रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने अपने सारे बिस्किट्स के पैकेट्स को खोल लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इन बिस्किट्स के पैकेट्स को बाहर निकालने के बाद में हम इन बिस्किट्स का चूरा करेंगे। ये देखिए, मैं चूरा कर रही हूँ। चूरा हम इसलिए करेंगे ताकि हमारे बिस्किट जो है वो आसानी से ग्राइंड हो सके। ये देखिए, फिर हम इनको मिक्सी में पीस कर इसका एक पाउडर तैयार करेंगे। ये देखिए, ये मैंने मिक्सी में इसका एक पाउडर तैयार कर लिया है। बिल्कुल बारीक पाउडर तैयार करना है हमको। उसके बाद में जो हमारे घर में मलाई होती है वो मलाई हमको इसमें डालनी है, एक कटोरी के लगभग। मलाई जितनी डालेंगे हम उतना ही हमारी आइसक्रीम का जो टेक्सचर है वो एकदम क्रीमी आएगा, बिल्कुल मार्केट वाला। इसमें आइस बिल्कुल नहीं होगा, ये इतनी टेस्टी लगेगी। उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसमें अगर आप चीनी पसंद करते हैं तो डाल दीजिए, नहीं तो बिस्किट तो हमारे ऑलरेडी मीठे हैं, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं तो एक दो चम्मच इसमें चीनी डालकर और एक कटोरी दूध डालकर इसको वापस से घुमाइए। ये देखिए, इसके बाद में एक ये देखिए, ये देखने में ही कितना क्रीमी दिख रहा है, आपको दिख रहा है ना इसका, बिल्कुल इसका टेक्सचर देखिए आप कितना प्यारा लग रहा है। तो इसी तरीके से आपको भी करना है। उसके बाद में जब ये पेस्ट तैयार हो जाएगा, उस पेस्ट को हम आपके घर में जो भी कंटेनर है उस कंटेनर में, यहाँ मैं देखिए एक प्लास्टिक के बॉक्स में इसको निकाल रही हूँ। पूरी आइसक्रीम हमको निकालने के बाद में हमें क्या करना है, इसको तीन चार बारी से टैप करना है ताकि इसके अंदर अगर हवा भरी हुई है तो वो निकल जाए। उसके बाद में फॉयल पेपर, फॉयल पेपर लगाने से ये होगा कि हमारे इसके अंदर जो है वो आइस बिल्कुल नहीं जमेगी और जो मार्केट में आइसक्रीम मिलती है सॉफ्ट, हमारी वैसी ही आइसक्रीम तैयार होगी। अगर हम ऐसे ही बंद करके रखेंगे तो ऐसा नहीं होगा, इसलिए हमको फॉयल पेपर लगाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास फॉयल पेपर नहीं है तो फिर आप कोई प्लास्टिक की थैली भी लगा सकते हैं। उसके बाद आप इसको पाँच घंटे फ्रिज में जमने के लिए छोड़ दीजिए और भूल जाइए। पाँच घंटे बाद आप देखिए मेरी आइसक्रीम कैसी तैयार हुई है। ये देखिए, चॉकलेट के साथ इतनी क्रीम इसमें नज़र आ रही है। ये क्रीम कोई, ये क्रीम हमारे खुद के घर की मलाई है जो हमने इसमें डाली है, उससे इतनी ये सॉफ्ट बनी है, इतनी टेस्टी ये लगेगी जब आप खाएँगे और अपने बच्चों को खिलाएँगे तो उसके बाद आपके बच्चे भी ये देखेंगे कि यार ये आइसक्रीम तो बहुत ही टेस्टी है, और वो बार-बार आपसे ये आइसक्रीम बनाने के लिए कहेंगे। ये देखिए, मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है, एकदम सॉफ्ट है बिल्कुल। इसका टेक्सचर जो है वो बिल्कुल क्रीमी है। ये देखिए, बिल्कुल लग रही है ना आपको क्रीम की, लेकिन है ये बिल्कुल चॉकलेट आइसक्रीम जो आपने अपने घर में खुद तैयार की है। और मैंने इसको सिर्फ तीन चीज़ें यूज़ की हैं, मैंने कुछ नहीं किया है इसके लिए। बिस्किट लिया है, दूध लिया है और मलाई ली है और थोड़ी सी चीनी। इन चीज़ों को मिलाकर हमने इतनी बढ़िया आइसक्रीम जो है वो घर में ही तैयार कर ली है। अभी लॉकडाउन है तो आप मार्केट से तो अपने बच्चों को आइसक्रीम खिलाएंगे नहीं, तो प्लीज़ गाइस आप एक बार मेरी इस रेसिपी को फॉलो कीजिए और बिल्कुल ऐसी की ऐसी आइसक्रीम अपने घर में तैयार कीजिए और अपने बच्चों को खिलाइए। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।